अलो व्लकुम बैक टो इसे में अधर टाम और के प्रिवेस यह कोश्चिन स्रीज का क्वेशिन है यह A and B can do a piece of work in 30 days while B and C can do the same work in 24 days and C and A in 20 days they work together for 10 days when B and C lives how many days more will A take to finish the work मतलब कितना और दिन लेगा एक्स्ट्रा दिन ही मांगा है और कुछ नहीं तो A B कितना दिन में करता है 30 दिन में B और C कितना दिन में करता है B और C 24 दिन में A और C कितना दिन में करता है A plus C करता है 20 दिन में एक दिन में कितना करेगा sir अगी उनिट करता है। with यूनिट यूनिट करताहि है ? इक दिन में कितना करेगा sir 2 6 1 बाथ 6 उουνिट करता है अब तो टोटलय ऐड कर देता है तो कितना आ जाएगा sir 2 into a plus b plus c बराबर कितना 6 5 11 और 11 चर 15 उनिट अब a plus b plus c कितना उनिट आए जाएगा sir a plus b plus c आजाएगा 15 बटा 2 उनिट ठीक है 2 से डिवाइट कर दिया देखो b and c लिप कर गया तो b and c को अगर हटा दे b and c कितना करता है sir 10 दिन में करता है sir b and c 10 दिन में कितना उनिट करता है sir 5 उनिट करता है तो कितना हो जाएगा sir sir अच्छा यहां से a का निकाल लेते है ठीक है b और c को हटा दे तो कितना हो जाएगा sir 15 बटा 2 माइनस 5 मतलब 5 दो 10 5 बटा 2 उनिट करता है a ठीक है ऐ करता है इसको हटा दिया न माइनस कर दिय तो ए करता है करता है एक DIN में 5 बटा 2 UNIT ठीक है समझने के कोछिश करो they all work together मतलब 15 बटा 2 बटा यह एब最 2 तीनों ने मिलके एक साथ काम किया कितना दिन के लिए, सर, 15 बटा 2 यूनिट करता एक दिन में, 15 बटा 2 यूनिट करता एक दिन में, वैसे 10 दिन काम किया, तो कितना यूनिट काम हो गया, सर, 15 बटा 2 इंटु 10, मतलब 2, 5, 10, तो 15, 5, 75 यूनिट खतम हो गया, कितना बचा हुआ है, सर, 120 यूनिट में से, 120 यून यूनिट करता एक दिन में 45 यूनिट करेगा कितना दिन में सर 45 बाइ 5 इन टू उपर चल जा रहा दो तो 5 9 45 9 2 18 दिन में तो 18 दिन में खतब हो जाएगा option number 1 is the correct answer ठीक है सर थैंक यू बाबाय स्टे तून फो दे नेक्स्ट क्लास